दोस्तों, इस वीडियो के अंदर हम चर्चा करने वाले हैं कि भोजन का न पचना क्या लक्षण होता है और हमें कैसे दिखाई देता है कि हमें इसकी पहचान कैसे करें। तो इस वीडियो के माध्यम से हम आपको बताएंगे कि शरीर में पांच संकेत होते हैं जो भोजन को न पचने के संकेत सामने आते हैं। तो इसी वीडियो के अंदर हम चर्चा करेंगे। खाना सही ढंग से न पचने पर ये पांच लक्षण प्रमुख रूप से दिखाई देते हैं। जानें इनके बारे में और pachan tantra को ठीक करने के आसान तरीकों के बारे में जानें। स्वस्थ शरीर के लिए पौष्टिक और संतुलित भोजन का सेवन करना जरूरी होता है, लेकिन जब आप भोजन करते हैं और उसके बाद शरीर में ये पाचन ठीक से न पचे तो न सिर्फ शरीर में पोषक तत्वों की कमी होती है, बल्कि कई अन्य समस्या भी हो सकती है। शरीर में pachan tantra का काम सही ढंग से भोजन को पचाना होता है। pachan kriya में गड़बड़ी आने पर आपके शरीर में न सिर्फ सही ढंग से खाना नहीं पच पाता, बल्कि इसकी वजह से आपको भूख न लगना, शरीर में थकान जैसी कई समस्याएं होती है। कई बार ऐसा होता है कि आपको खाना खाने के बाद पेट में भारीपन या पेट फूलने की समस्या होती है। दरअसल ये समस्या खराब पाचन की वजह से होती है। इस स्थिति को अपच कहा जाता है। अपच की समस्या कई कारणों से हो सकती है, जिसमें सही ढंग से भोजन न करना, अधिक तेल मसाले वाले भोजन का सेवन करना। हमारे शरीर में जब खाना सही ढंग से नहीं पचता है तो कुछ लक्षण दिखाई देते हैं। इन लक्षणों को पहचान कर आप अपने pachan tantra को ठीक करने के लिए कदम उठा सकते हैं। आइए जानते हैं इनके बारे में। आपके शरीर को भोजन के माध्यम से कौन से तत्व मिलेंगे ये सिर्फ pachan tantra पर ही निर्भर करता है। शरीर में जाने वाले भोजन को सही ढंग से पचाकर उसे एनर्जी के रूप में परिवर्तित करना और उससे पोषक तत्वों को निकालने का काम pachan tantra का ही होता है। pachan tantra के गड़बड़ होने से आपके शरीर में न सिर्फ विषाक्त पदार्थ बढ़ने लगते हैं, बल्कि आपको कमजोरी जैसी समस्या होती है। खराब पाचन के कारण pachan tantra से जुड़े रोग का खतरा भी बढ़ जाता है। गैस, कब्ज, ब्लीडिंग आदि की समस्या भी खराब pachan tantra के कारण होती है। शरीर में जब खाना सही ढंग से नहीं पचता है तो ये प्रमुख पांच लक्षण दिखाई देते हैं। भोजन के बाद पेट में भारीपन। कई बार ऐसा होता है कि हम भोजन कर रहे होते हैं और पेट में भारीपन महसूस होने लगता है, या फिर भोजन के बाद काफ़ी देर तक आपको भारीपन महसूस होता है। दरअसल यह शरीर में खराब पाचन का संकेत है। भोजन से पहले ही या आधा भोजन करते ही पेट में भारीपन महसूस होना शरीर में खराब पाचन का संकेत होता है। ऐसा इसलिए होता है कि पहले से आपने जो भोजन किया है वह सही ढंग से पच नहीं पाया है। अगर आपको भी ये लगातार समस्या हो रही है तो समझ जाना चाहिए कि आपके शरीर में खाना सही ढंग से नहीं पच रहा है।
पेट के ऊपरी हिस्सों में जलन। जब आपका pachan tantra कमज़ोर हो जाता है या सही ढंग से खाना नहीं पचता है तो आपके पेट के ऊपरी हिस्सों में जलन की समस्या ज़रूर होगी। आपकी छाती और नाभि के बीच के हिस्सों में जलन और बेचैनी भी शरीर में खराब pachan tantra का संकेत होती है। pet mein jalan का सबसे प्रमुख कारण एसिडिटी का निर्माण और भोजन को पचाने वाले एंजाइम का सही ढंग से न बनना होता है। अगर आपको भी यह लगातार समस्या हो रही है तो समझ जाना चाहिए कि आपके पेट में खाना सही ढंग से पच नहीं रहा है। पेट में अधिक गैस बनना और बार बार गैस छोड़ना भी खराब pachan tantra का संकेत है। जब आपके द्वारा सेवन किया जाने वाले भोजन पेट में सही ढंग से पच नहीं पाता है तो ये समस्या होती है। ऐसी स्थिति में आपको डॉक्टर की सलाह ज़रूर लेनी चाहिए। उल्टी और मतली। आपको उल्टी और मतली की समस्या कई कारणों से हो सकती है, लेकिन जब बार बार मतली या जी मचलने की समस्या हो या फिर उल्टी हो तो यह भी शरीर में खराब पाचन का संकेत हो सकता है। जब आपके द्वारा खाया जाने वाला भोजन सही ढंग से नहीं पचता है तो आपको उल्टी या मतली की समस्या हो सकती है। बदहजमी या अपच की वजह से आपको लगातार यह समस्या हो सकती है। ऐसे में इन लक्षणों को नज़रअंदाज नहीं करना चाहिए। भूख न लगना। अपच या बदहजमी के कारण आपको भूख न लगने की समस्या हो सकती है। जब आपके शरीर में भोजन सही ढंग से नहीं पचता है तो आपको भूख में बदलाव हो सकता है। मान लीजिए आप दिन में तीन बार भोजन करते हैं, लेकिन जब आपके पेट में पहली बार का खाया हुआ भोजन सही ढंग से नहीं पचेगा तो आपको अगली बार खाने की इच्छा नहीं होगी। दरअसल यह शरीर में खराब पाचन का संकेत होता है। खराब पाचन को ठीक करने के उपाय। अगर आपके शरीर में भोजन सही ढंग से नहीं पच रहा है तो इसे बदहजमी या अपच की स्थिति कहते हैं। बदहजमी या अपच से निजात पाने के लिए आपको खान पान और जीवन शैली से जुड़ी कुछ आदतों में बदलाव करने से फायदा मिलता है। pachan tantra को नुकसान पहुंचाने या कमज़ोर करने वाले खाद्य पदार्थों से दूरी बनाने से आप इस समस्या से छुटकारा पा सकते हैं। खराब pachan tantra को ठीक करने के लिए कई घरेलू नुस्खे भी बताए गए हैं, आप इनका भी सहारा ले सकती हैं। एक बार में एक साथ अधिक भोजन न करें, कम भोजन करें और दिन में कई बार खाना खाएं। एसिड युक्त और pachan tantra को नुकसान पहुंचाने वाले खाद्य पदार्थों के सेवन से बचें। खराब pachan tantra को ठीक करने के लिए गुनगुना पानी पिए। इन बातों को ध्यान रखकर आप खराब pachan tantra को ठीक कर सकते हैं। शरीर में खाना सही ढंग से न पचने पर ऊपर बताए गए लक्षण दिखाई देंगे। अगर आपको भी ये लक्षण दिखते हैं तो खान पान से जुड़ी आदतों में बदलाव जरूर करें। नियमित रूप से व्यायाम, योग या अभ्यास, संतुलित भोजन शरीर को हेल्दी और फिट रखता है।